हेलो एंड वेलकम बैक. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tenancy ऑप्शन के बारे में। अगेन जब आप ई सी टू इंस्टेंस बनाते हो तो ये ऑप्शन आएगा। अब ऑप्शन आएगा तो कुछ काम का ही होगा, तो उसको पूरा समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इन लोगों का कुछ फिक्स नहीं है, इंटरव्यू में भी पूछ लेते हैं और you know exam में भी पूछ सकते हैं। हमें तो सब कुछ सीखना है तो फिर ये भी ऑप्शन देख लेते हैं। अब पहली बात यह कि ये ऑप्शन आएगा कहाँ से, तो मैं क्या करता हूँ, मैं आपको ई सी टू डैशबोर्ड में ही लेके चलता हूँ, वहीं से देख लेते हैं। तो <clears throat> अब यहाँ पे मैं एक ई सी टू इंस्टेंस बना रहा हूँ, जैसे लॉन्च इंस्टेंस। स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ क्योंकि आप सब ये ऑप्शन जानते ही हो। देखिए यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन होगा एडवांस। एडवांस में कई सारे ऑप्शंस है, पर देखिए जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा Tenancy. अब Tenancy पे जाएंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे, shared, dedicated and dedicated host. तो फिर कंफ्यूजन होगा इस बीच में क्या होगा। फिर जाओगे आप चैट जीपीटी में, चैट जीपीटी तीन बार उल्टा सीधा बोलेगी, उसके बाद आपको सॉरी सॉरी करके आंसर करेगी, फिर भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने वाला है। इसलिए बेटर है कि ये वीडियो देख लो, दस मिनट का वीडियो है, पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए व्हाइट बोर्ड में चलते हैं और देखते हैं कि क्या है ये Tenancy. तो सबसे पहली बात Tenancy की डेफिनेशन, राइट। डेफिनेशन क्या है? Determine how the physical hardware on which you are creating instance shared with other AWS account. देखिए पहली बात, यहाँ पे हम फिजिकल हार्डवेयर तो मैनेज करते ही नहीं है। अंडरलाइंग इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट जो है वो AWS की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पर पहले भी, पहले वीडियो में जब हमने वो ऑप्शंस देखे प्लेसमेंट ग्रुप, वहां पर भी हमने कुछ थोड़ा सा इन्फ्लुएंस किया था। यहाँ पर भी हम करेंगे, पर करने के लिए पैसे देने पड़ेंगे। कैसे, पूरा समझाता हूँ। देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे ये है कि AWS एक पब्लिक क्लाउड है। आप ई सी टू इंस्टेंस बना सकते हो, मैं भी बना सकता हूँ। अब मेरा ई सी टू इंस्टेंस और आपका E C two instance, E C two instance तो वर्चुअल मशीन है, तो मैं भी वो सेम फिजिकल हार्डवेयर या फिजिकल होस्ट यूज करता होगा। अगर वो करता है तो कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, पर कई कंपनी में ये गवर्नमेंट कंप्लायंस है, रूल्स है कि भाई हम किसी दूसरे के साथ अपना हार्डवेयर शेयर नहीं करेंगे। तो AWS ने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा पैसा हमें दे दो, हम आपको ये फैसिलिटी भी देंगे। तो कैसे? तो तीन ऑप्शंस इन लोगों ने हमें यहाँ पे दिए हैं। पहला ऑप्शन है शेयर्ड वाला, ये नॉर्मल है।
नॉर्मल का मतलब क्या है, देखिए एक फिजिकल होस्ट है, राइट। फिजिकल होस्ट यानी मेन हार्डवेयर कौन मैनेज करेगा, AWS, ध्यान में रखिएगा ये। और इसके अंदर तीन EC2 इंस्टेंस बने हुए हैं, तीनों कस्टमर अलग-अलग है, ए बी सी, राइट। आप ये कर सकते हो, ये शेयर्ड है, नॉर्मल प्रोसेस है, कुछ एक्स्ट्रा पे नहीं करना है, कोई एक्स्ट्रा फैसिलिटी नहीं चाहिए, और मैं बोलूँ तो कोई सिक्योरिटी कंप्रोमाइज भी नहीं है। अगर आप EC2 इंस्टेंस बनाते हो और उस समय आपने ये ऑप्शन Tenancy वाला सिलेक्ट ही नहीं किया तो ये ऑलवेज शेयर्ड में ही जाता है, राइट। और यहाँ पे लिटरली आप फिजिकल होस्ट जो है वो मल्टीपल कस्टमर के साथ शेयर करते हो। उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन है जिसको हम बोलते हैं डेडिकेटेड इंस्टेंस, राइट। ये इंस्टेंस होना चाहिए पर वहां पे नहीं है तो डेडिकेटेड इंस्टेंस। यहाँ पे क्या होता है, फिजिकल होस्ट होता है, कौन मैनेज करेगा, AWS, राइट। पर AWS हमें ये श्योरिटी देगा कि भैया आपका EC2 इंस्टेंस जिस होस्ट में रन कर रहा है या रन होगा उसमें दूसरा कस्टमर अलाउड नहीं है। तो देखिए यहाँ पे एक फिजिकल होस्ट है, दोनों EC2 इंस्टेंसेस कस्टमर एक ही रन हो गए, या मैं कस्टमर है वो तो मेरे दो हो गए, दूसरे के रन करने नहीं देंगे, वीआईपी फैसिलिटी मिलेगा, राइट। आप बैठो, आपकी फैमिली बैठो उस कार में, दूसरे बाहर वाले को बैठने नहीं देंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, पैसा ज्यादा देना पड़ेगा, राइट। तो ये एक फैसिलिटी है, गवर्नमेंट कंप्लायंस के कारण कई कंपनी इसको लेती है, उसको हम बोलते हैं डेडिकेटेड इंस्टेंस। आपको कोई कंट्रोल नहीं है फिजिकल होस्ट पे, पर ये श्योरिटी है कि आपका जो EC2 इंस्टेंस है वो किसी दूसरे AWS कस्टमर के साथ ये डेडिकेटेड हो, फिजिकल होस्ट शेयर नहीं कर रहा है। Then we have third option. इसमें क्या होगा, देखिए आपको फुल कंट्रोल है अपने फिजिकल होस्ट में। देखिए यहाँ पे AWS का लोगो नहीं है, CloudFolks का लोगो है। इसका मतलब है मैं ही ये फिजिकल होस्ट को मैनेज करूंगा, इसमें मुझे पूरा कंट्रोल होगा ऑपरेटिंग सिस्टम का। अगर मेरे पास अपना लाइसेंस है तो it is bring your own licence, BYOL पे भी चलता है, मैं अपना लाइसेंस भी डाल सकता हूँ, सीपीयू सॉकेट, पूरा अंडरलाइंग कंट्रोल होगा इस पर्टिकुलर फिजिकल हार्डवेयर के ऊपर, उसको बोलते हैं डेडिकेटेड होस्ट। अब होस्ट मेरा है, फिजिकल होस्ट मेरा है, तो इसमें मैं डालूंगा क्या, डेडिकेटेड इंस्टेंस, राइट। दूसरे कस्टमर का तो मैं कभी डालने नहीं दूंगा। तो यहाँ पे हार्डवेयर पे भी आपको कंट्रोल मिलता है। अब आपको ये क्वेश्चन होगा कि ठीक है ये पूरा समझ गया, पर ये डेडिकेटेड होस्ट कैसे बनाए? तो चलते हैं हम अपनी स्क्रीन पे फिर। देखिए यहाँ पे मैं करूंगा राइट। अब यहाँ पे आप EC2 डैशबोर्ड में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आता है डेडिकेटेड होस्ट। अब यहाँ पे जाके एलोकेट कर सकते हो, आप फैमिली सिलेक्ट कर सकते हो, उसके बाद आप अवेलेबिलिटी जोन सिलेक्ट कर सकते हो और पूरा हार्डवेयर जो है वो आपके पास आ जाएगा और उसके बाद आपको जो भी EC2 इंस्टेंस उसमें बनाने हैं वो बना सकते हो। प्राइसिंग के बारे में भी बात करेंगे, पर ये तीन ऑप्शंस आपको समझना बहुत ज़रूरी था जो हमने अभी सीख लिया है। आगे भी कई सारे ऑप्शंस हैं, उसमें से बेस्ट जो हमें सीखने में बहुत मज़ा आएगा वो है प्राइसिंग ऑप्शन। और मेरी गारंटी है कि मैं आपको इतनी अच्छी तरह से प्राइसिंग ऑप्शन सिखाऊंगा कि आपको कोई भी इंटरव्यू में बीट नहीं कर सकता। बस आपको क्या करना है, सिर्फ ये वीडियोस देखना है। Thank you very much. See you in the next video. Have a nice day. Goodbye.